फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे YouTube channel MK art Hindi English में। और आज हम लोग बात करने वाले हैं prepositions के Use Of In की। prepositions को आप जानते होंगे, बिफोर the noun और प्रोनाउन की सिचुएशन बताने के लिए जो यूज होता है उसे preposition कहते हैं। prepositions यानी prepositions यानी preposition यानी प्री पहले आ और पोजीशन का मतलब स्थिति, यानी पहले की स्थिति को दिखाने का, यानी नाउन किस स्थिति में है, संज्ञा किस स्थिति में है, उस स्थिति को दिखाने का प्रयास preposition के अंतर्गत किया जाता है। चलिए हम लोग बात करते हैं preposition In का यूज़। In का यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है, किस किस तरीके से यूज होता है, चलिए इसका यूज़ देखते हैं। In का मतलब हिंदी में में होता है। क्या होता है? में। कोई वस्तु किसी वस्तु में है तो In का मतलब में होता है। In का प्रयोग बड़े स्थानों, बिगर प्लेसेस, जैसे देश, शहर, महादेश, राज्य, महासागर आदि के नाम से पहले होता है। जैसे we live in India, एक इंडिया क्या है? कंट्री है। कंट्री से पहले आप में के सेंस में, यानी हिंदी में जो में होता है उसके सेंस में हम यूज कर सकते हैं इनका। जैसे India is an, India is in Asia, Asia महाद्वीप में है, महाद्वीप या महादेश उसे कहा जाता है, तो उसमें है। She lived in Uttar Pradesh, Uttar Pradesh क्या है? एक राज्य है। तो कहते हैं राज्य, राज्य के बारे में अगर बात की जाए तो उसको में के सेंस में हम इनका प्रयोग करते हैं। Mister Thakur lives in Patna, Patna क्या है? एक शहर का नाम है। यानी बड़े देश, बड़े स्थान, बड़े राज्य, ऐसे स्थानों के लिए हम में के सेंस के लिए इनका प्रयोग करते हैं। चलिए आगे बात करते हैं रूल के इसके कि कौन-कौन से रूल इसमें फॉलो होते हैं। तो रूल नंबर दो लिखा है, इनका प्रयोग निम्नलिखित फ्रेजेस, फ्रेज और क्लॉज में जिसमें डिफरेंस आपको ना पता हो हमें कमेंट करके बताना। में होता है जैसे इन द नाइट, ये पूरा फ्रेज है। इन द मॉर्निंग, ये इवनिंग, ये तो ये भी एक फ्रेज है। इन द मॉर्निंग ये भी एक फ्रेज है। इन द आफ्टरनून ये भी एक फ्रेज है। तो फ्रेज में भी इनका प्रयोग होता है में के सेंस में, ठीक है, में के सेंस में हम इनका प्रयोग करते हैं। देखिए रूल नंबर तीन लिखा है, इनका प्रयोग निम्नलिखित शब्दों के पहले में या के अंदर के अर्थ में होता है। जैसे इन द वर्ल्ड संसार में, इन द क्यू, क्यू का मतलब लाइन में या पंक्ति में, इन द सिटी शहर में, इन द स्काई आसमान में, इन द विलेज गांव में, इन द बस बस में। कहने का मतलब जहाँ पर अंदर के सेंस में बात होती है, जहाँ पर कोई पर्टिकुलर प्लेस हो, पर्टिकुलर जगह हो, उस जगह में अंदर के सेंस के लिए जब बात होती है तो वहाँ पर हम इनका प्रयोग करते हैं। जैसे in the world, in the queue, in the city, in the sky, in the village, या आप कह सकते हैं इन द बस। तो इस तरीके से भी हम पर्टिकुलर प्लेस, पर्टिकुलर जगह के लिए हम यूज़ करते हैं। चलिए आगे बात करते हैं हम इसके रूल नंबर चार की।
रूल नंबर चार कहता है इनका प्रयोग परमानेंट एक्शन, स्थायी स्थायी कार्य को दिखाने या करने के लिए किया जाता है। जैसे his brother is in army, तो कह सकते हो ना उसका भाई his is in the army, तो कहाँ है? आर्मी में है। एक नेवी में है, देखिए आपके सामने लिखा है ही इज़ इन नेवी, तो नेवी में है। नेवी का मतलब जो समुद्र में हमारी फौज रहती है। उसके बाद ही इज़ इन पॉलिटिक्स, तो कहाँ है? राजनीति में है। यानी कहने का मतलब स्थायी कार्य के लिए, स्थायी कार्य अगर कहीं पर दिया है परमानेंट एक्शन यानी स्थायी कार्य, तो उस स्थिति में भी हम इनका प्रयोग करते हैं। इनका प्रयोग ऐसी सिचुएशन में करते हैं जहां मे का सेंस हो। मे का सेंस अगर होता है तो वहाँ पर इनका प्रयोग किया जाता है। कुछ पर्टिकुलर प्लेसेस में एट का प्रयोग होता है, उसके बारे में भी हम अच्छे से जानेंगे इस वीडियो में, ठीक है। चलिए बात करते हैं इसके रूल नंबर फाइव की। रूल नंबर फाइव कहता है इनका प्रयोग period of time expressing words, अवधि समय सूचक शब्दों से पहले होता है। जैसे आपके सामने लिखा है इन अ वीक, एक सप्ताह में, इन जनवरी, जनवरी के महीने में, इन दस, इन दिस सीजन, इस मौसम में, इन 1992, ये आपको समय दिया गया है, ये आपको एक प्रकार की ऋतु दी गई है, ये आपको एक महीना दिया गया है, ये आपको एक सप्ताह दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं इन द विक्टोरियन एज, कहने का मतलब एक युग की बात की गई है। विक्टोरियन एज जो इंग्लिश पढ़ते हैं उनको पता होता है, एलिजाबेथन एज थी, विक्टोरियन एज थी, शताब्दियों की बात की जाती है, सेंचुरी की बात की जाती है, वहाँ पर भी हम इनका प्रयोग करते हैं। Period of time expressing words, जिसमें टाइम एक्सप्रेस किया जाता है। चलिए रूल नंबर सिक्स और इसका लास्ट रूल है कि लिखा है कि जब कोई वस्तु किसी वस्तु के अंदर उपस्थित हो तो इनका प्रयोग होता है, जैसे in the car, in the bus, या कह सकते हो in the class, in the pool यानी तालाब में। कहने का मतलब यह है जब कोई वस्तु किसी वस्तु के अंदर उपस्थित हो, जैसे हमने एक यहाँ पर एक स्क्वायर बनाया, स्क्वायर बनाया, स्क्वायर के अंदर हमने एक बिंदु बना दी, तो आप कह सकते हैं कि जो बिंदु है वो स्क्वायर के अंदर है। तो ऐसी स्थिति में भी हम इनका प्रयोग करते हैं। आप प्रयास करिए, आप इनका प्रयोग जब भी करिए, आप इन रूल्स को पढ़ने के बाद करिए। चलिए हम लोग बात करते हैं इसके अगले पार्ट की। तो इनका प्रयोग हम लोग सीख चुके हैं, अब हम लोग बात करेंगे इनटू का। इनटू का मतलब भी होता है मे में, यानी कहने का मतलब मे के सेंस में इसका भी प्रयोग होता है, ठीक है, मे के सेंस में प्रयोग होता है। जैसे आपके सामने लिखा है रूल नंबर एक, आप इसको समझने का प्रयास कीजिए कि Preposition में इनटू का प्रयोग कहाँ पे होता है। देखिए रूल नंबर एक लिखा है इनटू का प्रयोग मोशन इनसाइड एनीथिंग, किसी चीज़ की गति, कोई भी गतिमान चीज़ हो, वो अगर कोई वस्तु किसी वस्तु के अंदर जाती है तो वहाँ पर हम इनका प्रयोग करते हैं। कोई वस्तु किसी वस्तु के अंदर हो या कोई व्यक्ति जैसे कमरे के अंदर चला जाए, तो जब कमरे के अंदर जाएगा तब भी हम इनका प्रयोग करेंगे। कैसे? देखिए किसी चीज़ के भीतर की ओर गति के भाव को व्यक्त करने के लिए किया जाता है। जैसे the frog fell into the well, जो फ्रॉग है यानी मेंढक, फेल माने गिर गया, इनटू माने में, द वेल माने कुएं में, तो कुएं में गिर गया, तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पर हम इनका प्रयोग कर सकते हैं। He jumped into the river, वह कहाँ छलांग गया, वो नदी में छलांग गया। तो वो गति में था ना, मोशन में। जब कोई चीज़ मोशन में होती है, गति में होती है, स्पीड में होती है और किसी वस्तु के अंदर कोई वस्तु जाती है, तो वैसी स्थिति में हम Into का प्रयोग करते हैं। वहाँ पर इनका प्रयोग उचित नहीं है, ग्रामर के हिसाब से वह गलत होगा। ठीक है, चलिए अगला लिखा है the robbers broke into my house. Robbers ने क्या किया, घर को तोड़ करके उसके अंदर एंटर कर गए। कहने का मतलब कोई वस्तु किसी वस्तु के अंदर एंटर कर रही है। चलिए इसका रूल नंबर दो देखते हैं और इसमें क्या-क्या है इसके बारे में डिटेल से बताते हैं। Into का प्रयोग, रूल नंबर दो देखेंगे। Into का प्रयोग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में या एक अवस्था से दूसरी अवस्था में परिवर्तन के लिए होता है। परिवर्तन का मतलब चेंजिंग, यानी अगर वाटर जो है आइस में चेंज हो गया, आइस में चेंज हो गया, या कह सकते हो कोई वस्तु किसी दूसरी वस्तु में अगर चेंज हो जाती है और उसमें बदलाव आ जाता है, तब वहाँ पर हम Into का प्रयोग करते हैं। देखो देखो translate into english, यानी कोई भाषा दी गई है उसको किसमें ट्रांसलेट करना है, अंग्रेजी में ट्रांसलेट करना है। तो कोई वस्तु या किसी भाषा को आप चेंज कर रहे हैं, किसी भाषा को आप बदल रहे हैं, तो वहाँ पर भी हम Into का प्रयोग करेंगे। दूसरा देखो लिखा है मिल्क टर्न्स Into कर्ड, जो आपका दूध है वो कर्ड में चेंज हो गया, कहने का मतलब दही में चेंज हो गया। तो आप कह सकते हैं कि दूध में क्या हुआ, बदलाव हुआ। जब कोई चीज़ में ट्रांसफॉर्मेशन हो, यानी एक अवस्था से दूसरी अवस्था में परिवर्तन हो जाए, तो ऐसी स्थिति में भी हम Into का प्रयोग करते हैं। वाटर टर्न्स Into आइस, जैसा कि हमने अभी बताया कि जो पानी है वो किसमें बदल गया, वो बर्फ़ में बदल गया। तो कहने का मतलब उसकी अवस्था में परिवर्तन हुआ, मिल्क की अवस्था में परिवर्तन हुआ, तो इसी अवस्थाओं को दिखाने के लिए हम Into का प्रयोग करते हैं। तो ये रूल नंबर दो था। चलिए रूल नंबर तीन देखते हैं। रूल नंबर तीन कहता है Into का प्रयोग का की के अर्थ में भी होता है। जैसे the police invest inspector inquired into the case. तो पुलिस इंस्पेक्टर जो है उसने इंक्वायरी की, किसमें की, केस में की। किसी प्रकार का कोई केस था उस केस में इंक्वायरी की। तो कहने का मतलब किसी के, अ, कार्य में कोई, अ, का की के सेंस में जब कोई बात करता है तो ऐसी स्थिति में भी हम इनका Into का प्रयोग करते हैं। जैसे the old man has insight into man's character, जो बूढ़ा व्यक्ति है, यहाँ पर देखिए टर्न फॉर्मेशन जो है वो चेंज हो रहा है, कहने का मतलब का की के सेंस में हो रहा है, इनसाइड Into मैंस करेक्टर। कहने का मतलब जो बूढ़ा व्यक्ति होता है वो अच्छी तरीके से जानता है किसको, मनुष्य के चरित्र को। तो जो मनुष्य को चरित्र को वो अच्छे से जानता है, तो आप इस तरीके से भी कह सकते हैं कि जब कोई चीज़ में ट्रांसफॉर्मेशन होता है, उस ट्रांसफॉर्मेशन यानी बदलाव को, या कोई चीज़ मोशन में होती है उस गति को दिखाने के लिए हम Into का प्रयोग करते हैं। चलिए आगे देखिए, रूल अगला लिखा हुआ आपके सामने, उसको समझते हैं।
रूल नंबर चार कहता है Into का प्रयोग वर्ब के बाद होने पर उसका अर्थ परिवर्तित हो जाता है। ये आपने देखा होगा कि आपको बहुत सारे शब्दों में परिवर्तन नजर आता है। जैसे ब्रेक का मतलब तो वहाँ पर क्या होता है, ब्रेक का मतलब क्या होता है आपको पता है। तो जब ब्रेक का मतलब पता है, जैसे हमने Into उसके साथ जोड़ दिया तो ब्रेक का मतलब होता है, ब्रेक Into का मतलब होता है किसी चीज़ में ज़बरदस्ती करना, ज़बरदस्ती प्रवेश करना ब्रेक Into होता है। जैसे दूसरा शब्द यहाँ पर दिया हुआ है eat into. Eat into, eat का मतलब क्या होता है खाना, और ईट Into का मतलब होता है नष्ट करना। कहने का मतलब शब्द में परिवर्तन के लिए भी Into का प्रयोग होता है। जैसे लिखा है लुक Into, लुक Into का मतलब होता है जांच करना, और लुक का मतलब क्या होता है देखना। तो यहाँ पर जैसे हमने इसके साथ Into का यूज़ कर दिया, इसके जो भाव, इसका जो अर्थ है वो बदल गया। जैसे लिखा है अगला टर्न Into, टर्न का मतलब क्या होता है, टर्न का मतलब होता है घूमना, और टर्न Into का मतलब होता है किसी चीज़ का अनुवाद करना। अनुवाद करने का मतलब किसी चीज़ का विश्लेषण करना। अब लिखो आगे लिखा है डू, डू का मतलब होता है करना, और जैसे आपने do Into एक साथ लिख दिया तो do Into का मतलब भी होता है अनुवाद करना। कहने का मतलब इसका मतलब भी होता है अनुवाद करना। अब टर्न Into का मतलब एक आप कह सकते हैं अनुवाद करना, दूसरा आप यहाँ पर कह सकते हैं बदलना। क्या कह सकते हैं, बदलना। जब किसी चीज़ में बदलाव आए तब भी हम कह सकते हैं टर्न Into. फिर देखो लिखा है लेट Into, लेट Into का मतलब होता है, लेट का मतलब आपने देखा होगा कि हम लोग जब इम्परेटिव सेंटेंस बनाते हैं तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि Into का प्रयोग कैसे होता है, लेट का प्रयोग कैसे होता है। अब जब लेट Into एक साथ आ जाते हैं तो इसका मतलब होता है किसी को आलो करना, यानी आज्ञा देना। क्या देना, आज्ञा देना। अब जैसे अगला देखो आपके सामने लिखा है सी Into, सी का मतलब भी देखना होता है, और सी Into का मतलब होता है विचार करना। क्या करना, विचार करना। तो विचार का रूप में आप कह सकते हैं। कहने का मतलब सभी के साथ Into का प्रयोग जब हम करेंगे तो Into का मतलब ये होता है कि उसके अर्थ में क्या कर देना, बदलाव कर देना। तो जब उसका अर्थ बदलता है तो वहाँ पर भी हम Into का प्रयोग करते हैं। Into के केवल इतने ही उपयोग हैं, इसके अलावा उपयोग नहीं है। चलिए होपफुली आपको In और Into में आपको डिफरेंस समझ में आया होगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट preposition के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।